नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका DAILY NIFTY ANALYSIS पर। मेरा नाम है चिराग और पिछले वीडियो में हमने Nifty के 30 मिनट चार्ट में समझा था, यहाँ से वेव फाइव जो है वो हम शुरू मान रहे थे, यहाँ से वन टू थ्री फोर और फिफ्थ के लिए हमने प्रोजेक्शन रेंज निकाली थी, राइट। और फिफ्थ जो है वो इस तरीके से प्रोग्रेस कर रहा था, एक दो तीन, और यहाँ पे हम कल फोर कंसिडर करके फिफ्थ का डिक्लाइन यहाँ से एक्सपेक्ट कर रहे थे, एक इम्पल्सिव डिक्लाइन यहाँ से एक्सपेक्ट कर रहे थे। लेकिन आज जो है गैप अप ओपनिंग देखने को मिल गया, मतलब कि ये जो है ओवरलैपिंग ऑलरेडी अब हो चुका है। तो अब यहाँ से क्या हो सकता है उसको समझने की कोशिश करेंगे। अगर ये वेव फाइव अभी भी प्रोग्रेस में है और ये एंडिंग डायगोनल बनने वाला है, तो अभी भी ये वन टू थ्री और फोर के बाद इस तरीके से अगर हम वेज लाइन ड्रॉ करें तो अगर यहाँ पे एक और एबीसी का डिक्लाइन इस रेंज में आता है तब भी ये एंडिंग डायगोनल के रूप में वेव फाइव जो है इस रेंज में कंप्लीट हो सकता है। अगर यहाँ से बाउंस करता है, राइट, तो और 61% जो हमने इस पूरे डिक्लाइन का निकाला है, राइट, ये 61% के ऊपर जाता है तो पॉसिबिलिटी है कि एक और एबीसी का बाउंस इस रेंज में हमें देखने को मिल जाए, जो हमने बैंक Nifty में भी डिस्कस किया था, राइट। तो एक और एबीसी हाई के ऊपर जा सकता है अगर 61% के ऊपर अगर ये ट्रेड करता है तो। अभी के लिए हमारे पास कोई नेक्स्ट डे के लिए व्यू नहीं है, क्योंकि ये जो बाउंस है वो भी हमें कुछ कन्विंसिंग इम्पल्सिव या करेक्टिव नहीं लग रहा है। और मंडे जो है हॉलीडे भी है, तो यहाँ पे हो सकता है कि फ्राइडे जो है कल एक और दिन ऐसा रहे कि वहाँ पे हमें कुछ ट्रेंड जो है वो डिसाइड ना हो। कल एक साइडवेज टू पॉजिटिव या नेगेटिव मार्केट हो सकता है, हो सकता है कि नीचे जाके ऊपर चला जाए या ऊपर जाके नीचे आ जाए। इस तरीके का वॉलेटाइल मूव हमें कल भी देखने को मिल सकता है। कोई क्लियर डायरेक्शन जो है वो कल के दिन में नहीं मिलेगा। तो हम कल भी है वेट करेंगे, कोई ये पैटर्न यहाँ से कंफर्म होती है कि ये बाउंस करेगा इसके ऊपर या फिर से ये इसके नीचे एक लो बनाएगा और ये एंडिंग डायगोनल बनाएगा, राइट। तो ये कल भी हमें देखना होगा कि क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है। यस्टरडे जो हमने प्लान किया था कि एक इम्पल्सिव डिक्लाइन हो सकता है, ऐसा कोई क्लियर कट प्लान कल के लिए हमारे पास नहीं है Nifty में। बैंक Nifty की भी बात करें तो वहाँ पे भी ऐसा ही है। ये तो जो देखिए हमने डेली चार्ट में समझा था कि एक पॉसिबिलिटी अगर यहाँ पे डबल जिगजैग करेक्शन पूरा हुआ है तो इस रेंज में डिक्लाइन एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन अगर यहाँ से ये बाउंस करता है 61%, ये रिट्रेसमेंट रेंज हम दो दिन से निकाल रहे हैं, अगर इसके ऊपर ट्रेड करता है तो एक और एबीसी इस रेंज में हमें देखने को मिल सकता है, जैसा Nifty में भी हमने डिस्कस किया था, राइट। तो ओवरऑल ये जो है ये इंपॉर्टेंट लेवल है, इसके ऊपर ट्रेड करता है तो इस रेंज में ये एबीसी बाउंस दे सकता है। अभी के लिए हम ये जो डिक्लाइन है उस पर ही फोकस करें तो वहाँ पे भी कोई क्लियर डायरेक्शन हमें नहीं मिल रहा है। जैसे ये रेजिस्टेंस रेंज जो है अभी उसमें ही ट्रेड कर रहा है, इसके ऊपर ही ये पॉजिटिव होगा और ये मूव भी कुछ क्लियर इंपल्सिव या करेक्टिव नहीं लग रहा है, राइट। तो जैसा हमने Nifty में डिस्कस किया था फ्राइडे को यहाँ पे हम नोटिस ही करेंगे कि किस तरीके से ये बिहेव कर रहा है, एडवांस में कोई प्लान नहीं करेंगे। ओवरऑल जो हमने डिस्कस कर लिया इसके ऊपर एक और बाउंस एबीसी के रूप में दोनों में Nifty और बैंक Nifty में जा सकता है। अगर इसके ऊपर नहीं जा पाता है तो यहाँ से डिक्लाइन कंटिन्यू भी कर सकता है। तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और रेगुलर अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।